अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे चिकन तहरी। तो इसके लिए सबसे पहले हम चावल धोकर रख लेंगे। तो ये है एक किलो चावल। तो चावलों को हम भीगने के लिए रखेंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। अब हम तहारी बनाना शुरू करेंगे। तो इसके लिए एक भगोने के अंदर कुकिंग ऑयल ऐड कर लेंगे वन कप, दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। तो प्याज को हम बादामी कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज का कलर जैसे ही चेंज होगा हम इसके अंदर ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट चार टीस्पून, नमक चार टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर चार टीस्पून। तो मिर्च नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। हल्दी पाउडर एक टीस्पून। कुछ सेकंड्स के लिए मसाले ऐड करने के बाद में भून लेंगे और इसके बाद में दस मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर ऐड कर लेंगे। तो टमाटर को बारीक काट के ऐड करेंगे। 250 ग्राम दही ऐड कर लेंगे। साबित गरम मसाले में ऐड कर लेंगे दालचीनी, लौंग, इलायची, शाहजीरा। दस मिनट के लिए भून लेंगे ताकि ये जो टमाटर है अच्छे से गल जाए। टमाटर को अच्छे से भून लेने के बाद में अब इसके अंदर ऐड करेंगे एक किलो चिकन। चिकन के पीसेस ऐड कर लेने के बाद में हम इसको पका लेंगे पंद्रह मिनट के लिए। चिकन अच्छे से गल जाएगा तो इसको पकाएंगे हम मीडियम हीट पे। पंद्रह मिनट तक अच्छे से पका लेने के बाद में उसके बाद में ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर एक टीस्पून और थोड़ा सा हरा धनिया, पुदीना और पाँच से छः कटी हुई हरी मिर्च। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद में पानी ऐड कर लेंगे एक लीटर यानी कि चार गिलास पानी। पानी ऐड कर लेने के बाद में अब हम इसको पकने के लिए रख देंगे हाई हीट पे। और जैसे ही ये पकना शुरू हो जाएगा यानी कि अच्छे से बॉईल जब होगा, जब हम इसके अंदर भीगे हुए चावल ऐड कर लेंगे। तो चावल ऐड करे बाद में हम इसको पकाएंगे हाई हीट पे, यानी कि इसका जो पानी है पूरा अच्छे से ड्राई हो जाना जब तक ये पका लेना है। और बीच बीच में हम चावल पकने के दौरान में इस तरह से चम्मच से हिलाते भी जाएंगे। तो चावल में का पानी लगभग पूरा अच्छे से ड्राई हो गया। तो अब हम इसको ढक्कन से कवर कर देंगे, यानी कि बिल्कुल थोड़ा सा पानी रह गया। जब हम इसको ढक्कन से कवर करके पंद्रह मिनट के लिए लो हीट पे दम पे रख देंगे। पंद्रह मिनट तक अच्छे से दम देने के बाद में अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। पानी जो है पूरा अच्छे से ड्राई हो गया चावल के अंदर जो भी हमने ऐड किया था। चिकन तहारी सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो इसको सर्व करेंगे हम रायते के साथ में। तो आप लोग भी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए और अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।